हेलो एवरीवन, आज का प्रश्न भी Simple Interest से है। तो क्वेश्चन है, ये sum of money lent at simple interest amounts to 783 in 2 years and to 837 in 3 years, find the sum and rate percent per annum. यानी मतलब ये हुआ कि कोई राशि दो साल में सात सौ तिरासी रुपया हो जाता है और तीन साल में आठ सौ सैंतीस रुपया हो जाता है ब्याज लगने के बाद। तो ब्याज की दर क्या होगी, rate of interest per annum, और राशि क्या होगी, यानी कौन सी राशि दो साल में बढ़कर सात सौ तिरासी रुपया हुआ और तीन साल में वो बढ़कर आठ सौ सैंतीस रुपया हो गया। यानी आपको मूलधन निकालना है, मतलब प्रिंसिपल अमाउंट निकालना है। तो देखिए बड़ा ही आसान है, बस पलक झपकते आप समझ जाएंगे। मैं थोड़ा सा बना करके इसलिए रखता हूँ ताकि कम से कम समय लगे, कम समय में, चूँकि ज़्यादा समय तो भाई कोई video में टिकना नहीं चाहता है। डिटेल से बना देता हूँ तो जो बच्चा हो वो अपना एग्ज़ाम के लिए उपयोग कर ले इसको, या कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए बच्चे हैं तो वो उसको अपने से संक्षेप कर लेंगे, तो उसको भाई इतना सब लिखने की कोई ज़रूरत नहीं, वो अपना सरल कर लेंगे। तो देखिए कोई अमाउंट, कोई राशि तीन साल में आठ सौ सैंतीस रुपया हो जाता है और दो साल में सात सौ तिरासी रुपया हो जाता है। इसका मतलब दो साल में सात सौ तिरासी और तीन साल में आठ सौ सैंतीस, अंतर कर देंगे तो चौवन हो गया, यानी चौवन रुपया एक साल के अंदर हुआ। एक साल में ब्याज लगा कितना, सात सौ तिरासी बढ़कर आठ सौ सैंतीस रुपया हो गया। मतलब ये हुआ कि एक साल में चौवन रुपया ब्याज लगा। समझ में आ गया होगा आपका। तो interest in one year, एक साल में ब्याज चौवन रुपया। अब देखिए मैं यहाँ पर क्या निकाला हूँ, दो साल में ब्याज। तो दो साल में क्यों निकाला हूँ, क्योंकि यहाँ पर दिया हुआ है कि कोई राशि दो साल में हो जाता है सात सौ तिरासी रुपये, तो ये दो साल पहले ये राशि कुछ और रहा होगा, तो वही आपका मूलधन या प्रिंसिपल अमाउंट होगा। इसलिए मैंने दो साल का ब्याज निकाल लिया है। तो दो साल का ब्याज हो गया एक सौ आठ रुपया। दो साल में मिश्र धन यानी ब्याज लगने के बाद जो अमाउंट बना था वो कितना हुआ, सात सौ तिरासी रुपया, और ब्याज हो गया दो साल का एक सौ आठ रुपया। इसमें ब्याज मिला हुआ है, यदि इससे एक सौ आठ घटा देंगे तो हमको मूलधन या वो सम या प्रिंसिपल प्राप्त हो जाएगा। तो देखिए निकालते हैं मूलधन, मूलधन या पी सात सौ तिरासी माइनस ये जो ब्याज इसमें मिला हुआ है एक सौ आठ, इसको घटा देंगे तो छः सौ पचहत्तर रुपये ये निकल गया मेरा मूलधन। अब इसका रेट परसेंट निकालना है, यानी दर निकालना है, रेट पर एनम, तो आर निकालना है। चलिए अब हम आर निकाल लेते हैं। देखिए आर का आप formula जानते हैं, ब्याज गुना सौ, यानी आई गुना formula नहीं लिखते हैं और डायरेक्ट हम कर देते हैं चूँकि जगह नहीं है मेरे पास। तो ब्याज कितना हो गया, दो साल में ब्याज हो गया एक सौ आठ रुपया, एक सौ आठ गुना सौ बाई प्रिंसिपल यानी मूलधन 675 गुना समय, समय हो गया दो साल। इसको आप छोटा कर देंगे, हिसाब बन जाएगा। इसको काट देते हैं, दो यहाँ चौवन कर देते हैं, चलिए चौवन हो गया। अब इसको और छोटा कर देंगे। चलिए सौ और छः सौ पचहत्तर को हम काट देते हैं, पच्चीस से डायरेक्ट काट देते हैं, पच्चीस चौका पच्चीस चौके सौ और पच्चीस दूनी पचास, सड़सठ से पचास चला गया, सत्रह बचा, फिर एक सौ पचहत्तर हो गया। पच्चीस सात एक सौ पचहत्तर होता है तो ये पच्चीस से कट गया, और सत्ताईस दूनी ये दो हो गया, ये चौवन कट गया, चार दूनी आठ परसेंट, देखिए आठ परसेंट दर निकल गया।